हाई फ्रेंड्स वेलकम टू नॉकिस्टडी स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चेलल नॉकिस्टडी में तो स्सी स्टाप सेलेक्शन पोस्ट के तरफ से सलेक्शन फेज 7 फेज 8 2020 के लिए वैकंसी निकल कर आ रही है जो कि लगबग 1300 के करी वैकंसी है तो एक बड़ी क मेकंसी है और डेट फोर सब्मिशन आफ ओनलाइन अप्लिकेशन 21 फेवर्य वर इससे स्टाप वरा जो कि 20 मार्च तक चलेगा और लास्ट डेट है 20 मार्च तक को लास्ट डेट है अब टू 23 59 वीम और लास्ट एट फोर मैकिंग ओनलाइन फी पेमेंट है 23 मार्च और लास् डेट फोर पेमेंट तो चलांड डूरिंग वर्किंग आउर ऑफ बैंक 25 मार्च है और डेट ओफ कंप्यूटर बेस्ट एक जांशन जो है वो 10 जून 2020 से 12 जून 2020 तक है और आगे देख सकते हैं गवर्मेंट स्ट्राइब्स टू है वर्कफोर्स विच रिफ्लैक्ट जेंड करने के लिए www.sc.nic.in इसकी ऑफिसेल वेवसाइट है जहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं और अपलाई भी हैं इससे कर सकते हैं इसी वेवसाइट से और डिटेल डिस्क्रिप्शन भी आप डाउनलोड कर सकते हैं आगे देख सकते हैं कंडेट्स ऑन सीकिंग फी कंसेशन ए सी तो ऐसी स्टी का सर्टिफिकेट बजो बनवाना पड़ेगा ओबी सी और डाउनलोड के लिए भी अनिकी सेल नॉट्ट विकर्ज दा क्रूसियल डेट पो सब्मीटिंग दा इंकर्मेंट एसट सर्टिफिकेट बाइदा कंडेट में भी ट्रेटेटर एज़ दा आपको जो भी सर्टिफिकेट है एडवलोएस ओवी से स्टी बीस मार्च तक आपको त्यार करना है और यहां पर देना भी है शेंट्रल गवर्मेंट सिविलियन एंप्लॉईज के लिए इस्ट्रक्शन दिया गया है और नीचे आप देख सकते हैं फूर परस्टन भी डिज के लिए डिसक्स्टन दिया गया है और आप स्पेशल इस्ट्रक्शन पर पी डवलूड कंडिड़ेट के लिए दिया गया है टाइप अफडीज बीटी के बारे में डिसक्श किया गया नैशनल नैस्नल लिटी है और सीटीजन आफ इंडिया नेपाल भुतान सभी के लिए इस लिमिट यहां पर कि एस्ट के लिए फाइब से यर का छूट दी गई है और ओविसी के लिए थाड़ी तीन साल की प्रकार से शवी को छूट दी गई है फूर गुरुप सी पोस्ट है जो लास्ट आने की एज क्रिटेरिया है अप टू फोटी एर्स ओपेस है और सेंट्रल गौर्णेंट इंपलॉई के लिए फूटी फाइफ यर्स है और फूटी फाइफ यर्स डैवॉर्स के लिए और फूटी यर्स है विड़ो डैवोर्श ओमेंस के लिए तो इस प्रकार से सारे डिस्क्रिप्टिशन आप डॉनलोड करके पढ़ सकते हैं एक सर्षिमेंट के इसके भी दिया गया है क्रिटेरिया इसमें आपको टेंथ लेवल ट्वेल्ट लेवर और ग्रेजविट लेवल तीनों लेवल के वेकंसीज हैं इसके बारे में भी आगे हम बताते हैं जो जो कुरूशियल डेट फूर डिट्रेमाइनिंग्स डिट्रेमाइनिंग आफ एज जो है एक जनवरी 2020 तक है एसेंटियल क्वालिफिकेशन के लिए और एज लिमेट के लिए भी आनिकी तब तक आपको एज लिमेट पुरा करना है और एजिक्वेशनल क्वालिफिकेशन लास्ट टेट ट्विटीट अप मार्च है आप देख सकते हैं सम अप्टर सक्सेस्प पड़ता है एप्लिकेशन फी जो हंड्रेट रूपीज है जिनको कि आप आप आउनलाइन पेख कर सकते हैं और मैं कैडिडेट और जो कैडिडेट सी एस्टी पीड़ूडी यह सम से बिलोंग करते हैं उनको फी नहीं देना है और सेंटर्स ऑफ एक्जामिशन के बारे में यहां पर बताया गया है सभी रिजन में कई कई सेंटर बनाए गए हैं इस परकार से आप सेंटर भी देख सकते हैं सेंटर भी आप चूज कर सकते हैं और स्किम ऑफ एक्जामिशन से आपको जेरल इंट्रीजेन्स 25 को सेंस होगा मार्क्स 50 मार्क्स और जेरल जेर्ल अवेर्नेस होगा 25 को सेंस 50 मार्क्स का नेगेटिव मार्किंग 0.50 मार्क्स फॉर इच रोंग एंसर्स होगे आने की वन बाइफोर है और टोटल डियूरेशन से 60 मिनिट्स और 80 मिनिट्स दिया जागा जो की अस्क्राइब से लेंगे आने की इलिजिबल नहीं है डिजैबल डिजैबिलिटीज जिनके पास है और इस प्रकार से जो आपको आइडेंटिफिकेशन से कार्ड लेकर जाना पड़ेगा वोटर साइडी कार्ड आधार कार्ड ड्राइबिंग लाइसेंस पैन कार्ड पास्पोर्ट इत्यादिया आपके पास होना चाहिए आगे डॉक्यमेंट वेरिपिकेशन के भी रूल्स ते इस प्रकार से सेलेक्शन प्रोसेडियर जोगा रिकृट्वेंट तो सेलेक्शन स्पोर्ट मेर्ट रिटेन एग्जाम्शन इन कंप्यूटर बेस्ट मोड कंसिस्टिंग ऑप अब्जेक्टिव टाइप मल्टिपल चोइस कोश्चन जोगा सीवीटी मोड में एक्जाम होगा से के दुरा आपका सेलेक्शन किया जाएगा और कॉमन केंड़ेट्स विल बी इसूट वरलीवन एडिशन सट्पिकेट पर वन लेबल ऑफ एक्क्यू बाइदर रिजन सब रिजन अंडर वोज जुरिस्टिक्शन दे सेंटर आफ एक्जाम्शन ऑप्टेट बाइद आप को टीन फॉर्म भरे हैं तो आपको एक ही एडमिट काट दिया जाएगा अनिक एट लेबल में आपको एक ही बार अप्लाइग करना है और क्वालिफाइंग मार्ट जो है कंट अप मार्ट रिजरवड के लिए 35% ओबी सी डव्लीएस के लिए 30% और अदर के लिए 25% आपको आपके पास यहां जाएंट को डिगरी है आपके पास विरी कर सकते हैं तो इसके लिए प्लाइ कर सकते हैं इसलिए और अपने स्तान सुनशीप कर सकते हैंG सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें अपने फ्रेंड के साथ चेर करें थैंक्स फूर वाचिंग दिस वीडियो